दोस्तों, ये है ZEBRONICS Rocket 500 Bluetooth speaker जो कि ब्लैक एडम एडिशन का है। आज हम इसका Unboxing एंड कंप्लीट review करने वाले हैं। Hi friends, this is Bibu Dutta from sahoo techno guide. अगर ये video आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कीजिए एंड लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. दोस्तों, ये रॉकेट 500 आपको दो एडिशन में मिलता है, एक है ब्लैक एडम एडिशन, दूसरा है जोकर एडिशन। टेक्निकली देखा जाए तो दोनों एडिशन सेम है। तो हम क्विकली इसको Unboxing कर देते हैं एंड चेक करते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। दोस्तों, ऐसे ही बॉक्स पैक में ये आपको मिलता है, जैसे यहाँ पे ब्लैक एडम एडिशन मेंशन किया गया है, रॉकेट 500 मॉडल है ये। एंड इसका बैक साइड भी चेक कर लेते हैं, जैसे ये उसका बैक साइड है। बैक साइड में बहुत कुछ डिटेल्स मेंशन किया गया है, जैसे कि आउटपुट इसका 20 वाट का है, मैक्सिमम मेमोरी कार्ड सपोर्ट जो है 32 जीबी करता है, चार्जिंग टाइम जो है कंपनी मेंशन किया है, चार्जिंग टाइम 3 आवर्स है, प्लेबैक टाइम 6 आवर्स का है, ब्लूटूथ 5 आपको मिलता है, इसमें डुअल ड्राइवर दिया गया है जो कि 3 इंच का दो ड्राइवर है, सी टाइप का आपको चार्जिंग पोर्ट मिलता है, माइक्रोफोन के लिए भी यहाँ पे पोर्ट दिया गया है एंड आरजीबी लाइट भी आपको मिलता है। तो क्विकली हम इसको Unboxing कर देते हैं। तो टोटल इतना ही सामान आपको मिलता है। जैसे ये पाउच के अंदर हम पहले चेक कर लेते हैं। पाउच के अंदर आपको एक क्यूआर कोड मिलता है, इसको स्कैन करने से इसका यूजर मैनुअल जो है आपको मिल जाता है। तो दो केबल में पहला जो केबल है ये ऑक्सिलरी केबल है एंड सेकंड जो केबल है ये USB A type to USB C type है जो कि चार्जिंग के लिए दिया गया है। तो ये है हमारा स्पीकर, ये उसका फ्रंट साइड है। जैसे यहाँ पे आप इसका ड्राइवर देख सकते हैं, 3 इंच का दो ड्राइवर आपको मिलता है। एंड यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल के लिए फिजिकली नॉब दिया गया है। नीचे कुछ बटन है, जैसे यहाँ पे प्रेस बटन है एंड नीचे आपको एक पैनल मिलता है। इसको उठाने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट मिलता है। तो इसको बंद करने के लिए भी यहाँ पे एक हाउसिंग दिया गया है, आप इसको ऐसे क्लोज कर सकते हैं। ऊपर आपको एक बेल्ट मिलता है, इसके माध्यम से आप इसको कैरी कर सकते हैं। एंड ये डिटैचेबल भी है, मीन्स आप इसको निकाल भी सकते हैं जब आपको जरूरत नहीं है तो आप यहाँ से ऐसे इसको खोल सकते हैं एंड यहाँ से इसको निकाल भी सकते हैं। एंड बेल्ट का क्वालिटी देखा जाए तो काफी अच्छा है। ऊपर आपको रॉकेट 500 का बेजिंग दिया गया है। एंड ये जगह में आप देख सकते हैं, जैसे ये ब्लैक एडम एडिशन का है तो यहाँ पे टेक्सचर दिया गया है ब्लैक एडम का। अगर आप जोकर एडिशन का लेते हैं तो वहां पे आपको जोकर एडिशन का ये जगह में टेक्सचर मिलता है। दोस्तों, फ्रंट से देखने के लिए स्पीकर कुछ ऐसा है, तो जस्ट मैं इसको घुमा देता हूं। तो ये है उसका बैक साइड। जैसे ये ब्लैक एडम एडिशन का है तो पीछे की तरफ आपको एक टेक्सचर मिलता है जो कि इसका लुक को बहुत ही एनहांस कर देता है। एंड नीचे की तरफ देखेंगे तो रबराइज बेस दिया गया है, कोई भी सरफेस के ऊपर अगर आप इसको रखते हैं तो ये स्लिप नहीं होगा। तो अभी हम इसको ऑन कर देते हैं। जैसे कि ये लास्ट में जो बटन है ये उसका पावर बटन है, जस्ट आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है।
तो जैसे ही आप इसको ऑन कर देंगे तो आपको वॉइस प्रॉम्प्ट आ जाता है। उसके बाद ये छोटा सा डिस्प्ले में कौन सा मोड में ये चल रहा है ये शो कर रहा है। जैसे अभी ये बीएल लिखा है, मीन्स ये ब्लूटूथ मोड में है। तो ये जगह में पैसिव रेडिएटर दिया गया है जो कि बेस बूस्ट करता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आरजीबी का लाइट दिया गया है। नॉर्मल में भी ये लाइट चेंज होता रहता है। तो साउंड टेस्ट करने से पहले मैं सभी पोर्ट का क्लोज लुक आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि पहले शुरू करते हैं इसका बटन से। जैसे ये जगह में आप देख सकते हैं पावर बटन है, एंड ये जगह में एक मल्टीपर्पज बटन है, ये जगह में भी एक मल्टीपर्पज बटन है, एंड ये दो साइड में नेविगेशन बटन है। तो ये बटन जो है यहाँ से आप मोड को चेंज कर सकते हैं। जैसे सिंगल अगर आप प्रेस करते हैं तो ये अभी एफएम रेडियो मोड में आ गया।
में हो रहा है। टोटल प्राइज मनी एक करोड़ से भी ज्यादा। सभी।
फिर से प्रेस करने से ये ब्लूटूथ मोड आ गया। अगर आप इसमें यूएसबी पेन ड्राइव कनेक्ट किए हैं तो ब्लूटूथ के जगह में यूएसबी आ जाता है। तो ये एक बटन है जो कि टीडब्ल्यूएस कनेक्शन के लिए है, एंड दूसरा इसका काम ये है कि ये जो आरजीबी लाइट है उसको भी आप ऑफ कर सकते हैं। तो ये जो बटन है इसको अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो ये लाइट जो है आरजीबी लाइट ये ऑफ हो जाता है। एंड ये दो साइड में दो बटन दिया गया है जो कि नेविगेशन बटन है। कभी भी कोई भी सॉन्ग अगर आपको नेक्स्ट करना है या कभी भी रेडियो चैनल चेंज करना है तो इसको आप यूज कर सकते हैं। तो जब भी आपको ये स्पीकर को आपका मोबाइल फोन या लैपटॉप में कनेक्ट करना है, जस्ट आपको ब्लूटूथ में जाना है, आपको मिल जाएगा जेब रॉकेट 500। तो यहाँ पे आपको सिंपल क्लिक कर देना है, तो उसके बाद ये कनेक्ट हो जाता है।
Now connected.
तो अभी हम इसका साउंड टेस्ट करते हैं। जैसे कि मैं मोबाइल फोन से कुछ सॉन्ग प्ले करता हूँ, बेटर रहेगा आप हेडफोन पहन लीजिए तो आपको इसका साउंड क्वालिटी बेटर पता चलेगा। दोस्तों जितना मैं इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट किया तो इसका साउंड अप टू मार्क है। इसमें जो बेस एंड ट्रिबल का डेप्थ है वो भी परफेक्ट है। एंड बेसिकली ये जो स्पीकर सिस्टम है इसको डिजाइन किया गया है बीट म्यूजिक के लिए। फिर भी अगर आप इसमें स्लो म्यूजिक सुनते हैं या क्लासिकल भी सुनते हैं तो भी आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर आपका एरिया में एफएम रेडियो है तो इसमें कोई भी एंटीना लगाने का जरूरत ही नहीं है, तो इसमें आप एफएम रेडियो भी सुन सकते हैं। तो उसके लिए सिंपल आपको ये बटन को प्रेस करना है। तो जैसे ये बटन प्रेस करेंगे
Instead please watch Everything Everywhere All at Once ना। इसको तो आप तीन चार बार भी देख लोगे आपको समझ नहीं आएगी।
तो यहाँ पे एफएम रेडियो चालू हो जाता है। तो पहली बार जब आपको स्कैन करना है तो ये बटन को आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है, तो ये ऑटोमेटिक आपका एरिया में जो जो चैनल है उसको स्कैन कर देता है।
Wash those hands, give yourself
उसके बाद ये दो नेविगेशन बटन से आप चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी ये स्कैन कर रहा है, जैसे ही स्कैन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप एक एक चैनल को भी सुन सकते हैं।
पढ़ाओ सीखो दोबारा।
जैसे इसमें सेवन चैनल स्कैन कर दिया तो कभी भी अगर आप एफएम रेडियो मोड में है तो ये दो नेविगेशन बटन से आप चेंज कर सकते हैं। जैसे सिंगल क्लिक कर दिया तो ये सेकंड चैनल हो गया, तो ये थर्ड चैनल हो गया, तो ये फोर्थ चैनल हो गया। तो ऐसे आप आपका एरिया में जो जो चैनल आता है, जितना भी चैनल आता है, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम इसका पोर्ट सभी चेक कर लेते हैं। जैसे कि ये जगह में आप देख सकते हैं 6.3 mm का माइक्रोफोन का पोर्ट है। तो अगर आपके पास 6.3 mm का पिन वाला माइक्रोफोन है तो आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं एंड डायरेक्ट आप बात कर सकते हैं। सेकेंड है ऑक्सिलरी पोर्ट। अगर आपके पीसी या टीवी या लैपटॉप या मोबाइल फोन किसी में भी हेडफोन जैक है तो एक ऑक्सिलरी केबल के माध्यम से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो कंपनी यहाँ पे आपको एक ऑक्सिलरी केबल भी प्रोवाइड करता है। तो नीचे है रीसेट बटन। अगर आपका ये स्पीकर सिस्टम में कुछ भी गड़बड़ी आ जाता है तो यहाँ से एक पिन डाल के आप इसको रीसेट भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है यूएसबी पोर्ट। तो ये यूएसबी पोर्ट में आप पेन ड्राइव के माध्यम से गाना सुन सकते हैं, बट यहाँ पे कंपनी एक लिमिटेशन रखा है। मैक्सिमम ये थर्टी टू जीबी का पेन ड्राइव को ही सपोर्ट करता है। ऊपर का अगर आपके पास कोई भी पेन ड्राइव रहेगा तो यहाँ पे ये डिटेक्ट नहीं करेगा। जस्ट आपको 32 या उससे नीचे का कोई भी पेन ड्राइव है उसमें गाना भर के आप इसमें सुन सकते हैं। तो नेक्स्ट है एक यूएसबी सी टाइप का पोर्ट, जिसके थ्रू में आप इसमें चार्ज कर सकते हैं। तो जब भी ये वर्किंग कंडीशन में रहता है या चार्ज होता है तो ये पावर बटन के नीचे एक हल्का सा लाइट रहता है, वो लाइट अप होता है। दोस्तों जैसे ये स्पीकर का साइज थोड़ा सा बड़ा है, बट कंपनी आपको यहाँ पे एक अच्छा क्वालिटी का स्ट्रैप दिया है। ये स्ट्रैप को यूज करके आप आउटिंग में ये स्पीकर को ले जा सकते हैं। जब आपको यूज नहीं करना है सिंपल ये स्ट्रैप को नीचे कर दीजिए, तो आपको फील नहीं होगा कि इसमें एक स्ट्रैप लगा है। एंड ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो स्पीकर का साइज थोड़ा सा बड़ा है, इसीलिए बिना स्ट्रैप का आप इसको कैरी करना आपके लिए थोड़ा दिक्कत होगा। जैसे लेके किधर जाना है या कोई एक जगह से दूसरा जगह प्लेस करना है तो आपको ऐसे पकड़ना पड़ेगा, बट यहाँ पे ये स्ट्रैप आपको बहुत ही हेल्प करता है कैरी करने के लिए। अगर हम इसका बैटरी बैकअप के बारे में बात करते हैं तो प्रैक्टिकली जितना मैं ये स्पीकर को टेस्ट किया, फुल चार्ज होने के लिए ये लगभग ढाई घंटा से तीन घंटा का टाइम लेता है। अगर आप इसमें अप टू 70% वॉल्यूम में कोई भी गाना सुनते हैं तो लगभग ये आपको पाँच घंटा का बैटरी बैकअप दे देता है। तो थ्रू आउट देखा जाए तो ये एक बेस्ट स्पीकर है जो कि आपको मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाता है। इसका साउंड भी बहुत ही इंप्रेसिव है। इसको आप इंडोर या आउटडोर दोनों जगह में यूज कर सकते हैं। कभी भी अगर आपको बाहर जाना है, आउटिंग में, पिकनिक में जाना है तो इजीली इसको आप कैरी कर सकते हैं। ये ओनली 1.7 केजी का है। एंड इसमें आपको डिसेंट बैटरी बैकअप भी मिल जाता है। अगर आप आउटडोर में कोई पिकनिक में जा रहे हैं, आपको ज़्यादा टाइम बैकअप चाहिए तो भी इसमें आप पावर बैंक लगा के कंटिन्यूस यूज भी कर सकते हैं। एंड इसमें और एक खास मुझे लगा जैसे कि इसमें माइक दिया गया है। अगर आप घर में एक छोटा सा पार्टी रखे हैं, उसमें कुछ अनाउंसमेंट करना है तो भी इसमें माइक लगा के आप अनाउंसमेंट भी कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी आपको वन ईयर का वारंटी देता है। ये आपको अमेजन डॉट इन में तीन हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं इसका बेस्ट परचेस लिंक दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप इसको परचेस कर सकते हैं।
अगर आपको ये स्पीकर रिलेटेड कुछ भी आपका मन में डाउट है या कुछ भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं बहुत जल्दी उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then stay tuned.